जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका pankaj foji Study Group पर। आज हम बात करने वाले हैं, देखिए SSC mts और havaldar के बारे में बात करने वाले हैं। काफ़ी अच्छी वैकेंसी आई थी, लेकिन उसमें havaldar की टोटल नंबर और पोस्ट के बारे में नहीं बताया था। दूसरा क्या नहीं बताया था? दूसरा नहीं बताया था कि आपका एग्जाम कब होगा। लाखों फॉर्म रिजेक्ट हो रहे हैं, उसका कारण जानने की कोशिश करेंगे कि भाई आपके कितने फॉर्म अभी तक भरे गए हैं और कितने भरने के चांसेस हैं और क्यों फॉर्म रिजेक्ट हो रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ें इसमें डिस्कशन करने वाले हैं। दूसरी एक चीज़ और है कि भाई havaldar क्या होता है, क्या हम दोनों स्टेट से फॉर्म भर सकते हैं कि अलग स्टेट से हैं वो फॉर्म, मतलब टोटल मिलाकर इस वैकेंसी से रिलेटेड हम ए टू जेड चीज़ें आपके जितने भी डाउट्स हैं वो क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो SSC mts और havaldar की जो वैकेंसी आई थी उसके बारे में टोटल वीडियो होने वाली है। तो चैनल पर पहली बार आए तो दोस्तों चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो और नई नई वैकेंसी के बारे में बताते रहते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि mts और havaldar की वैकेंसी होने वाली दो पार्ट में बांटने वाले हैं हम। पहले हम mts के बारे में बात करेंगे, फिर हम बात करेंगे havaldar के बारे में। तो mts की पहले वैकेंसी के बारे में नहीं बताया था, लेकिन कल के एक नोटिफिकेशन आया है, वो आप यहाँ पर देख रहे होंगे, और उसमें दिखाया गया है कि आपकी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो होने वाली है वो होने वाली है कितनी, छत्तीस सौ अट्ठानवे, मतलब 3698 आपकी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हो जाएंगी। और अप्लाई डेट जैसा कि आपको पता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इनको फॉर्म फिलअप कर दिए हैं, जो नहीं किए हैं वो कर दीजिएगा। लास्ट डेट है आपकी देखिए 22 मार्च से आपका 30 अप्रैल 2022 तक इसको आपको फॉर्म फिलअप करना होगा। एग्जाम डेट आ गई है आपको, मैं जैसे मैंने नोटिफिकेशन दिखाया था, कल का ही नोटिफिकेशन है, उसमें आपको एग्जाम डेट क्लियर कर दिया है कि आपका जो एग्जाम है 7 से 22/7 तक आपका ये एग्जाम होने वाला है। तो ये आपकी एग्जाम डेट आ गई। अगर मैं सिलेबस की बात करूं, क्योंकि सिलेबस आपका इंपॉर्टेंट फैक्टर रहने वाला है, इसी के बिहाफ पे आपकी मेरिट बनने वाली है। तो देखिए दो एग्जाम इसमें होने वाले हैं। पहले में क्या होने वाला है, देखिए पहला क्वेश्चन होगा 100 नंबर का होगा, 100 क्वेश्चन आपको उसमें देखने को मिलने वाले हैं और 90 मिनट आपको मिलेंगे। निगेटिव मार्किंग है तो ध्यान से करिएगा, क्योंकि पॉइंट टू फाइव इसमें निगेटिव मार्किंग आपको देखने को मिलेगी। तो पेपर फर्स्ट में आपको क्या होने वाला है, देखिए पेपर फर्स्ट में आपको रीजनिंग आएगी, इंग्लिश आएगा, मैथ आएगा और जीए जनरल अवेयरनेस आपको इसमें पहले पेपर में देखने को मिलने वाला है। उसके बाद 25-25 नंबर के ये क्वेश्चन आपके टोटल होने वाले हैं। 25 का आपका रीजनिंग हो जाएगा, 25 और 25, मतलब चारों सब्जेक्ट जो है आपके 25-25 नंबर के हो जाएंगे। टोटल मिला के 100 नंबर के यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद जो सेकंड पेपर होगा उसमें आपको 50 नंबर का देखने को मिलेगा और उसमें टोटल टाइमिंग जो मिलेगी आधे घंटे का टाइम मिलेगा और आपको ऐसे और आपको लेटर लिखने को मिलने वाला है। तो आपकी स्किल देखी जाएगी कि भाई आप किस तरह से आपको एक पत्र लिख सकते हैं, किस तरह से आप निबंध लिख सकते हैं, शॉर्ट में आपको अच्छे से लिखना होगा। तो ये तो रहा mts का मैटर जो आपको जानना जरूरी था, क्योंकि अगर वैकेंसी एक नंबर की होती है, वैकेंसी के इसके बारे में बता दें तो आपको करना क्या होगा। जैसे आप ऑफिस में है, इंटरनल आपको ड्यूटी लगने वाली है, या तो आपको अटेंडेंस पे लगा देंगे, या आपको फाइल को ट्रांसफ़र करने में एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट, या एक ऑफिस से दूसरे किसी आ, बाबू, बड़े बाबू से छोटे बाबू, या किस तरह से मतलब ऑफिशियली आपको वर्क देने वाले हैं वो लोग। अब हम बात करते हैं सेकंड शिफ्ट की तरफ चलते हैं। अब बात करते हैं हम भाई havaldar, ये क्या वाला है, ssc mts में havaldar की क्या पोस्ट है। तो देखिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपको पहले ही पता था इसकी कितनी होने वाली है, 3603। havaldar की वैकेंसी कितनी है, 3603। नाम ही अरे यार havaldar, havaldar ही करनी है, मतलब बढ़िया पोस्ट है। तो 3603 वैकेंसी है, उसकी कितनी है, 3698 वैकेंसी रहने वाली है। ये तो जो टॉपिक है उसको हम बाद में कवर करेंगे, पहले मैं बता देता हूँ इसमें क्या क्या कुछ मांगा है। देखिए इसमें जो वॉकिंग है वो आपकी 1600 मीटर होने वाली है, कितने 15 मिनट में मेल कैंडिडेट के लिए होने वाली है। अगर फीमेल की बात करें 1 किलोमीटर मतलब 1000 मीटर आपका कितना 20 मिनट में फीमेल कैंडिडेट का यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगी। अगर हम साइकिलिंग की बात करें तो साइकिलिंग 8 किलोमीटर आपकी 30 मिनट में मेल कैंडिडेट और 3 किलोमीटर आपको 25 मिनट में फीमेल कैंडिडेट के लिए होने वाला है। हाइट की बात करें, हाइट है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर किसकी, मेल कैंडिडेट की, और एक सौ बावन सेंटीमीटर फीमेल कैंडिडेट की। चेस्ट की बात करें तो 76 से 5 का फुलाव, तो 76 से प्लस 5 81 आपका होने वाला है, मतलब 76 प्लस 5 81। और ये जो क्राइटेरिया है ये आपकी havaldar में आ जाती है, लेकिन ssc mts में अगर आप बात करते हैं तो ये फिजिकल आपका कहीं भी रिक्वायरमेंट नहीं पैदा करती है। अब बात कर लेते हैं कि भाई कटो कि टोटल नंबर ऑफ फॉर्म कितने भरे गए हैं, तो टिल अभी तक आपके 50 लाख, जी हाँ ये 50 लाख आपके फॉर्म भर दिए गए हैं अभी, जबकि 30 तारीख तक अभी पेंडिंग है। तो I think so कि भाई 70 से 80 लाख, जी हाँ 70 से कितना 80 लाख फॉर्म भरने के चांसेस हैं। तो आप लगा लीजिए कि यहाँ पर मेरिट कहाँ जाने वाली है। और cut off की मैं बात करूं, ये cut off के बारे में बात करेंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसमें जैसे फॉर्म भरे जा रहे हैं उसी तरह से रिजेक्ट भी होने के चांसेस हैं। अभी जो है आपका आ, पहले क्या होता था कि प्रोविजनली सेलेक्टेड, प्रोविजनली एक्सेप्टेड आ जाता था, लेकिन अभी क्या रहा है कि डाटा मिसमैच या डाटा इस तरह से आ रहा है क्योंकि वो कहीं भी फंसना नहीं चाहते। जब पहले बोलते थे कि भाई आपने प्रोविजनली सेलेक्ट कर लिया है, प्रोविजनली एक्सेप्ट कर लिया, तो अब आप इसको कैंसिल कैसे कर रहे हैं, तो अब उन्होंने एक टर्म डाला कि data mismatch, data will be check, मतलब इस तरह से आपको कि फर्दर कि आप परेशान ना करें उनको। तो अभी आपका जो जितना भी डाटा है वो चेक किया जा रहा है, वेरीफाई किया जा रहा है, लेकिन आपके फॉर्म जो कैंसिल हो सकते हैं अगर आपने फोटो पे फोटो पे साइन वाइन नहीं किया है, आपने सिग्नेचर सही से नहीं किया है, या आपकी जो डाटा है जो मिसमैच कर रहा है उनके डाटा से, जो आपके प्रतिलिपि लगाई थी उससे मैच नहीं करता है, तब भी आपके फॉर्म जो है वो कैंसिल होने के चांसेस हैं। cut off के बारे में बात करूं, देखिए मेरिट havaldar की कम जाएगी, SSC MTS से। लेकिन अगर हम मोटा मोटा मान लें तो आपके पिचासी नंबर आ जाते हैं। नॉर्मलाइजेशन भी यहाँ पर देखने को मिलेगा तगड़ा खासा। तो अगर आपके यहाँ पर पिचासी नंबर आ जाते हैं तो कहीं ना कहीं उम्मीद जग जाती है, सौ में से पिचासी नंबर, तो आपकी उम्मीद जग जाती है कि यार मेरा सिलेक्शन कहीं ना कहीं होने के चांसेस हैं, क्योंकि पिचासी नंबर भी ठीक ठाक है, निगेटिव मार्किंग है, लेकिन आपको पता है कि वैकेंसी एक नंबर की, तो आपको इतना करना ही पड़ेगा। अब मैं बात कर लेता हूँ कि यार mts की अच्छी है या havaldar की अच्छी है। दोनों में डिफरेंसेस ये है कि इसमें आपको ये चूज आपको करना है कि भाई कौन सी आपको चाहिए, लेकिन डिफरेंसेस बता देता हूँ कि SSC MTS मल्टीटास्किंग जो है उसमें आपको डिपार्टमेंटली मतलब ऑफिस का वर्क मिलने वाला है। havaldar में क्या होता है, जैसे आपने मूवी देखी होगी रेड, या जो डिपार्टमेंट रेड करते हैं वहां पर हम दूसरी पुलिस वालों को न ले जाकर अपने डिपार्टमेंट के किसी बंदे को ले जाएं, तो ऐसा कि गोपनीयता जो है, जो कॉन्फिडेंशियली चीज़ें होती हैं वो बाहर निकलने से बच जाती हैं। तो यहाँ पर आपको बाहर की ड्यूटी करनी होगी, एक तरह से मान लीजिए फील्ड की ड्यूटी यहाँ पर रहने वाली है, तो ये आपकी ऑफिस की हो जाएगी, ये आपकी फील्ड की हो जाएगी। दूसरा इसमें क्या है, टाइमिंग एक फिक्स है, सुबह जाएंगे अपने ऑफिस, शाम को अपना आ जाएंगे, नौ से पाँच इसकी ड्यूटी रहने वाली है SSC MTS की। लेकिन havaldar की आपका कुछ भी क्लियर नहीं है कि भाई आ, कब की शिफ्ट लग जाए, सुबह की शिफ्ट लग जाए, शाम की शिफ्ट लग जाए, या थोड़ा लंबा खींची जाए ड्यूटी। भाई डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर कि किस तरह से आप कहाँ पर पोस्टेड हैं और कहाँ पर किस तरह की आपकी ड्यूटी परफॉर्म करने का मौका मिल रहा है। तो ये मेजर डिफरेंसेस बता रहा हूँ, लेकिन सैलरी अच्छी है। ये टोपी बेल्ट की नौकरी होने वाली, ये सिविल की नौकरी होने वाली। अब आप अनुमान लगा लीजिए कि बच्चा किस में ज़्यादा भागेगा, जिसको अच्छी लगती है वर्दी वो यहाँ जाएगा, जिसको अच्छा लगता है सिविल कपड़े पहनना, अच्छे से घूमना, ना रोक टोक, वो SSC MTS में जाएगा। तो ये चॉइस आपकी, भाई आपको कहाँ जाना है। दोनों वैकेंसी के बारे में बता दिया है। फॉर्म अच्छे खासे भरे गए हैं, जब तक लास्ट आएगा आपका सत्तर से अस्सी लाख के आसपास आपका क्रॉस कर जाएगा, लेकिन फॉर्म रिजेक्ट होने के भी बहुत चांसेस हैं। पिचासी से छियासी नॉर्मलाइजेशन विद नॉर्मलाइजेशन आपको मार्क्स लाने ही पड़ेंगे, ऊपर भी बढ़ सकते हैं, तो इतना तो मिनिमम है। उसके बाद नॉर्मलाइजेशन में भी नंबर बढ़ने वाले हैं, तो वो भी देखना पड़ेगा। तो अभी के बारे में मैं बताऊं कि सब कुछ डाटा क्लियर हो गया है, कल ही नोटिफिकेशन आया है, उसमें सारा डाटा क्लियर कर दिया है। आपको बस अब तैयारी करनी है, वैकेंसी एक नंबर की है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई डाउट है तो कमेंट्स कर लीजिएगा, उसका रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। और चलो इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।